हरे कृष्णा मैं हूँ जोद्सचार डॉक्टर गुंतर पाठी आप देख रहे हैं लक्क गुरुकारक्रम लक्क गुरुकारक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है अब आईए हम बात करते हैं मिथु राशी की तो जो मिथु राशी के जातक हैं उनकी लिए आज का दि है आपको क्या करना चाहिए कि शितर में प्रयास करें कि आपको लाब मिले नोकरी के शितर में क्या क्या सफलता मिलेगी सब मैं आज आपको बताने वाला हूँ आयात दिर्यास से क्या लाब होने वाला है सरकारी नोकरी मिलेगी या प्राइबेट सेक्टर में काम करने वाले है आपके लग लाइफ कैसी रहेगी और आप के जीवन में क्या होने वाला है से रसे लाब हो परियास रतकारों में बड़ी सफलता मिलेगी, माता-पिता का सुख मिलेगा, दूर देश की यातरा का यूग बन रहा है, आयात निर्यास आज आपको लाब मिलने वाला है, नए महवान के आगमन से मन आपका प्रफुलित रहने वाला है, तो बहुत सारे कार जो बहुत दिन से चीर प्रतिक्षित है, वह संपन होते हुए दिख रहा है, जो आपके महतोकान चाहिए है, जो वीजान है, जो आइडिया है, उसको इंप्लिमेंट करने का समय आ गया है, आ आज जेदारी में किया गया बैबार से, आज आपको लाब हो सकता है, रियल इस्टेट प्रापल्टी में थोड़ा साज बचने की जुरत है, कोई अग्याद व्यक्ति से डिल न करें, आज जो भी आपके खिलाब खडेंतर करना चाहता है, खडेंतर कारी भी भल रहेंगे, गाड़ी चलाने से परहेज करें, घर में नए मेहामान के आगमन से मन प्रसंद रहेगा, जैद आज आज आप कहानी लिखना चाहते हैं, पुद्दола करना चाहते हैं, उसके लिए आज का दिन आपके लिए अगर कोई कारिक करते हैं, ता आपके लिए काफी अच्छा परिवार में भाई-बहनों के लिए अच्छाब करेंगे परिवार में जो आपका योगदान होगा, बहुत ही बहतरी होगा, माता-पिता का शूख मिलेगा, संतान का सुख मिलेगा, संतान के प्रगति से मन आपका प्रफुलित रहेगा, खड़े अंत्रकारियों से थोड़ा मन आपका उद्धिन हो सकता है, आपने को चारो तरफ से घीरे हुए मासूस कर सकते हैं आज आपको सवधानी क्या ब्रतनी है, सवधानी आपको ये ब्रतनी है कि अपनी गोपनी अता बढ़ते, कोई काम जब तक हो न जाए, तब तक उसको आपकिसी को न बता में, नहीं तक होता हुआ काम भी रह जागा नहीं होगा, ये ध्यान डखना है, उपाय क्या करना है, गड़पते नमः इस मंत्र का जब करें इंपो दुरवार पीत करें आपके लिए अच्छा रहा हरा मुंग दान करना भी आपके लिए बहतर होगा आज आप के लिए जो सुभंग है वो तीन है और सुभंग हरा है हरे क्रिश्न